fill in the blanks with the correct words from the box fill in the blanks with the correct words from the box इस box में जो words यह हैं उन्हें हमें इन blanks में fill in blanks को क्या करना है fill करना है इस word को पहले sentence को परते जाना है और कौन सा word इस sentence में fit होगा उसे हमें देखना है और क्या करना है fill up करना है blanks को सब first sentence क्या है he delivers letter जो deliver करता है letter उसे क्या बोलते हैं हम he is a postman यहाँ पे pictures भी दिया हुआ है postman हम उनको क्या बोलते हैं जो deliver करते हैं letter को उन्हें हम क्या कहते हैं postman we go to him when we are ill हम जाते हैं उसके पास जब हम बिमार पड़ते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं he is a doctor किसके पास जाते हम doctors के पास d-o-c-t-o-r doctor postman p-o-s-t-m-a-n postman he puts out fires fireman he puts out fire जो हम वो क्या करते हैं fires को बुझाने के काम करते हैं puts out भगाने के काम करते हैं दूर he is a fireman f-i-r-e-m-a-n he is a fireman next we are helpers we are helpers find our names in the word search below यहाँ पे कुछ names दियो हैं उन्हें हम क्या करना है इस word box से ढून कर क्या करना है highlight करना है search below इस word box में से हम क्या करना है इन names को find out करना है search करना है let's find out this name in this match box sorry in this box so first name is postman p-o-s-t-m-a-n देखते हैं कहाँ पे होगा p-o p-o p-o-s t-m-a-n postman क्या करेंगे इसको हम circle करके highlight कर लेंगे है next में क्या है fireman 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 next क्या है doctor d-o-c-t-o-r doctor d-o-c-t-o-r doctor next क्या है nurse n-u-r-s-e nurse nurse n-u-r-s-e nurse n-u-r-s-e nurse next है carpenter c-a-r-p-e-n-t-e-r carpenter c-a-r-p-e-n-t-e-r carpenter next है pilot P-I-L-O-T pilot P-I यह पर मिल रहा है क्या पाइलेट पी आई पी आई एल ओ टी पाइलेट पी कारपेंटर में भी कॉमेन है और मतलब कि पाइलेट और कारपेंटर में टी कॉमेन पाइलेट पुलीसमें नेस्ट इस पुलीसमें पी ओ एल आई सी एम ए एन पुलीसमें नेस्ट नेस्ट में जाते हम नेस्ट क्या है क्या कॉश्ण है राइड दी आपोजिट वर्स फ्रॉम दी बॉक्स इन बॉक्स में से हमें इन वर्स में का आपोजिट वर्स फाइंड डॉट करना है और क्या करना है इन खाली जगहों पर लिखते जाना है इसके ज़स्ट सामने सामने में इसके अपोजिट वर्स को इसके बॉक्स में भी दिया हुआ है उसे हमें फाइंड डॉट करना है और क्रिक्सी जाना है फास्ट का अपोजिट वर्ड क्या होता है, slow, s-l-o-w, fast means तेज, slow means धीरे, outside, outside का अपोजिट वर्ड क्या होगा, inside, i-n-s-i-d-e, outside, बाहर, inside means अंदर, tall, t-a-double-l, tall, tall का अपोजिट वर्ड क्या होगा, small, tall means लंबा, small means छोटा, next is night, n-i-g-e-s-t, night means राद, d-a-y, day, day means दिन, next is dangerous, d-a-n-g-e-r-o-u-s, dangerous, dangerous का अपोजिट वर्ड क्या होगा, safe, dangerous means खत्रा, safe means स्रक्षित, next है big, b-i-g, big, big का अपोजिट वर्ड क्या होगा, big, short, s-h-o-r-t, big means बड़ा, short means छोटा, next है thin, t-h-i-n, thin, thin का अपोजिट वर्ड क्या होगा, fat, सब इसमें दिया हुआ है, short दिया था, safe है, small है, inside है, day है, तो thin, thin means पतला, fat means मोटा, next, next में क्या है, match each person with the correct tools, यहां पर कुछ persons की pictures दिये हुए, और इन सब pictures को हमें देख के हमें, पता करना है कि कौन-कॉइस इन pictures को match करेगा, तो सबसे पहले, एक girl का picture है, जो क्या पहनी हुए, kitchen app, तो kitchen app पहनी हुए, मतलब कि यह क्या है, cook है, है, तो cook का, कौन-कॉइस इसमें match करेगा, cook में knife, knife से क्या करते हैं, cook, अपने vegetables को काटते हैं, और यह vegetables, यह दोनों ही क्या होंगे, इन cook को, cook का tools हो गया, है, ना, next में क्या picture है, एक carpenter का, तो यह carpenter का tools क्या क्या होगा, handshaw and cheese, wood cheese, wood cheese, sorry, यह क्या है, wood cheese, तो carpenter का दोनों क्या होगे, tools होगे, handshaw and wood cheese, next में क्या picture है, यह क्या है, doctor, तो doctor का, क्या होता है, हमेशा, हमेशा उनके हाथ नहीं, या उनकी pass क्या मिलेगा, आपको, status quo, status quo, तो हम क्या करेंगे, इन doctors को, इनके correct tools से match करेंगे, इनके correct tools क्या है, status quo, झाल झाल